ये गाइट बांद है ये बगल में, ये गाइट बांद है, ये मात्र, 100 मीटर बचा है ये गाइट बांद, चाहन वो गारी लगी भी है, बस वही गाइट बांद है खगडिया जिले के तेलिहार गाउं में दिसंबर के महीने में अचानक बाहर आने से हलकम्प मच गया गाउंवालों की मदद के लिए फोरण जन अधिकार पार्टी के सुप्रीमों पपू यादव गाउं पहुच गए उन्होंने तेलिहार में कोसी नदी के कटाव के स्थिती वीडियो कॉलिंग के जरिये सिंजाई विभाग के चीफ एंजिनियर को दिखाई पपू यादव ने जल्द से जल्द इस समस्या के समाधान की अपील अधिकारियों से की है पूरा वो दीरा तर्चे दीरा कहां था और यह इलाका चीफ इंजिनियर सब यह पूरा इलाका गौह है अब यह गौह कटने वाला है कट जाएगा गौह पूरा यह गाइट बांध है यह बगल में यह गाइट बांध है यह गाइट बांध देखिए मात्र एक सो मीटर बचा है यह गाइट बांध जाओ वो घारी लगी भी है गारी बस वही गाइट बांध है वहीं पपू यादव ने कहा कि तलिहार में बाहर प्राकृतिक नहीं बलकी मानविय आपदा है उन्होंने कहा कि सिंचाई विभाग दरसल लूट विभाग है प्राकृतिक आपदा नहीं है यह मानविय आपदा है यह इसको आप समझ लेजिए बहुत कि यह नेताओं की मानसिक्ता इतनी हीन हो चुकी है कोमन आपमी आप लोगों के जिंदगी से उसकी जहुरत से कोई मत्रम नहीं है अब यह पचास साथ लगबग सो एकर जमीन कट गया यह बीश दिरों के अंदर अब मात एक सौ मीटर पर यह गाइट बांध है उसके बाद गों है और अभी तक कोई कोवर घर में सोया हुआ है और कोई गुर्थारी में सोया हुआ है यहां का कोई M.P.M.L. मंत्री संत्री को कोई मत्लब नहीं है चाहे जिनकी भाण में जाए कोई कोई मर जाए हर जाए नदी तो हमारे लिए तीन हिस्सा हम बाढ़ के चपेट में है आज नदी उपर हो गया गों नीचे जाए हो चुकी है गाद इतना जमते जमते हम पैसे खाते चले गए पूरा का पूरा जो शिचाई विभाग है इसको इसका नाम रखा गया है लूट विभाग पूरा मापिया इस पे जमा हुआ अरपपती खरपपती है इससे बड़ी बड़ी सत्ता चलती है जितनी बड़ी बड़ी कंपनियां आई बार बार कहा जाता है सिचाई मंत्री जी के द्वारा कि हम बार से मुक्ती देंगे कुशेश्वर अस्थान हम चाइलेंज करते हैं अगले साल तक भी आप मुक्ती दे दिये तो हम पैर धोके पियेंगे हम सिचाई मंत्री जी आपका अब हम कुशेश्वर अस्थान की बात करते हैं कुशेश्वर अस्थान जहां कल मुकमंत्री जी गए थे जहां यह तीन बार ले गए अब यह इलाका बेलदोर परकंड का यह देलिहर और यहीं नहीं कटा हो रहा है और भी काई जगा कटा लगी भी है कगड़िया कोई माबाप नहीं है यह देर सो साल का यह बाबा अकास्थान गुदरिया बाबा यह कट गया लोगों की पूरी की पूरी फसल आलोग खेती ख़दम हो गई अगरहन अगरहन तो इस तती अभी चीफ इंजिनेर से बाचित हुई है उन्होंने आज से कल तक हमें कहा है कि मैं यहां पर ततकार टेमपरोरी कुछ शुरू कर देता हूँ ताकि यह बचे और उसके बाद उसके बाद अभिलम बना करके हम इसको पूरी परमानत करने की बकाम करें तेलिहार गाओं में कोसी नदी के कटाव को रोखने के लिए फॉरन इंतजाम करना चाहिए क्योंकि इससे किसानों को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है ब्योरो रिपोर्ट पंजाब केस्री टीवी